नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आपको मालूम है कि ज्योतिष ज्ञान के नाम से हमने सीरीज चलाई है, जिसमें बेसिक से लेके एडवांस ASTROLOGY तक हम लोग पढ़ेंगे। और अगर आप वो सारी क्लासेस देख लेते हैं तो मेरी पूरा मानना है कि आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे। खैर, अभी तक हम लोगों ने ग्रहों के कारक के बारे में बात चल रही थी। अभी हमने सूर्य, चंद्र और मंगल के ग्रह कारक जो हैं, कौन-कौन से ग्रहों के कारक क्या-क्या हैं, वो तीनों के हमने बता दिए हैं। अगर आपने ना देखे हों तो पुरानी वीडियोस को देख सकते हैं, तो उससे आपको मालूम चल जाएगा कि सूर्य से क्या-क्या वस्तुएँ प्राप्त होती हैं, चंद्रमा से क्या प्राप्त होती हैं, मंगल से क्या प्राप्त होती है। इसी प्रकार बुध से क्या प्राप्त होता है या बुध किन चीजों का कारक है, वो भी जानना बहुत आवश्यक है, क्योंकि कारक से ही हम लोगों को मालूम चलता है कि हमारी जो डिमांड है या हम जो चाहते हैं, जो हम प्रेडिक्शन कर रहे हैं, वो हम किस चीज के हिसाब से कर रहे हैं। जैसे हमें धन चाहिए तो किसको पकड़ें, संतान चाहिए तो कौन से ग्रह से बात करें, शांति चाहिए मन की तो कौन से ग्रह को देखें, आत्मिक शक्ति चाहिए कौन से ग्रह को देखें, स्वास्थ्य चाहिए कौन से ग्रह को देखें, आरोग्यता चाहिए कौन से ग्रह को देखें। तो ये सब चीजें देखने के लिए, या पराक्रम चाहिए या मसल पावर चाहिए तो कौन से ग्रह को देखें, ये सब चीज देखने के लिए हम लोगों को मालूम होना चाहिए कि डिफरेंट डिफरेंट ग्रह कौन कौन से ग्रह किन किन चीजों के कारक होते हैं। इसी क्रम के अंदर हम आज बुध का पढ़ेंगे। मरकरी एक बहुत अच्छा ग्रह है और एक शब्द में बोलें तो बुध वाणी का कारक है, दो में बोलें तो बुध वाणी और त्वचा का कारक है। अगर किसी इंसान का बुध बहुत अच्छा है तो ऐसा इंसान की वाणी बड़ी जबरदस्त होती है, कहीं भी स्टेज पर से खड़ा कर दीजिए, कहीं भी उसको खड़ा कर दीजिए, वो बिल्कुल घबराएगा नहीं, उसको स्टेज फियर बिल्कुल नहीं होता। जिनका बुध कमजोर होता है उन्हें स्टेज फियर बहुत रहता है। वो स्टेज पर जाते हैं, या तो उनकी बहुत प्रैक्टिस हो जाए स्टेज पे जा जाके तब तो चलो ठीक है, लेकिन जब पहली दूसरी बार में स्टेज पे जाएँगे तो फियर इतना जबरदस्त होता है कि वो जाके जड़ हो जाते हैं, बिल्कुल उन्हें समझ नहीं आता वो क्या बोले। तो ये स्टेज फियर जो होता है वो बुध से आता है। तो बुध बुद्धि का कारक है, अगर बुध अच्छा है तो बुद्धि अच्छी होती है आपका। बुध शिक्षा का कारक है, अगर बुध अच्छा है तो शिक्षा, बुध हमेशा शिक्षा देता है। बुध की दशा आएगी तो इंसान शिक्षा ग्रहण करने की कोशिश करता है, ये आप कभी भी देखिएगा किसी कुंडली के अंदर भी। बुध किसी भी भाव में बैठा हो कुंडली के, चाहे अच्छे भाव में बैठा हो चाहे बुरे भाव में बैठा हो, लेकिन बुध की दशा आने पे इंसान पढ़ने की कोशिश अवश्य करता है, क्योंकि बुध जो है विद्या का कारक, बुध लेखन का कारक भी है। इनका बुध बहुत अच्छा होता है, ऐसे लोग स्टोरी राइटर बहुत अच्छे होते हैं, लेखन क्षमता उनकी बहुत अच्छी होती है।
और बुध कालपुरुषी कुंडली में तीसरे घर का स्वामी होता है। तीसरा घर क्या है? तीसरा घर खेलकूद का घर भी है, शिल्प कला का घर भी है। तो खेल कूद में स्ट्रांग होने के लिए आपको बुध को भी देखना पड़ेगा। जहाँ खेल कूद में स्ट्रांग होने के लिए आपको, क्योंकि खेल कूद में स्ट्रांग होने के लिए आपको देखना पड़ता है कि आदमी पराक्रमी हो, आदमी बली हो, आदमी की मसल पावर अच्छी हो, तो मंगल तो देखना ही है। साथ में बुध भी आपको देखना पड़ेगा कि बुध उसका अच्छा है या नहीं, क्योंकि बुध जो है काल पुरुषी कुंडली में तीसरे भाव का स्वामी है और तीसरे भाव से हम लोग खेलकूद देखते हैं। इसलिए मंगल और बुध दोनों को हमको लेना पड़ेगा। दोनों को देखेंगे, दोनों ग्रह उसके अच्छे हैं तो शर्तिया विजय होगी उसकी, कोई बात नहीं कि उसकी विजय ना हो। गणित का कारक बुध है, गणित है, अकाउंटेंसी है, इन सब का कारक बुध है। बुध अगर स्ट्रांग हो तो गणित अच्छा होता है इंसान का, अकाउंटेंसी स्ट्रांग होती है, क्योंकि बुध जो है वैश्य है। ग्रहों के जो वर्णन किए हुए हैं, क्षत्रिय, वैश्य, ब्राह्मण, शूद्र करके जो वर्ण दिए हुए हैं ग्रहों के, उसमें बुध वैश्य वर्ण का आता है। अब वैश्य वर्ण का मतलब होता है बहुत कैलकुलेटिव होना, चीजों को बहुत सोच समझ के करना। वैश्य मतलब वो आप वो जाति से मत लगाइए कि ब्राह्मण जाति है वैश्य जाति उनसे मत लगाइए। आप सिर्फ यही सोचिए कि वर्ण होता है इंसान का, जो वर्ण उनको चार दिए गए हैं भगवान के द्वारा, वो वर्ण इनके किसी के हो सकते हैं। मतलब कोई आदमी ब्राह्मण जाति में आज की डेट में है तो वो भी शूद्र वर्ण का हो सकता है, तो ऐसा नहीं है। वो वर्ण उसका क्षत्रिय भी हो सकता है, या क्षत्रिय में कोई आज की डेट में आदमी है क्षत्रिय जाति में और उसका वर्ण ब्राह्मण हो सकता है। तो वो ज्योतिष के हिसाब से वर्ण अलग होते हैं, जातियाँ अलग होती हैं। तो हम जातियों की बात नहीं कर रहे, हम ज्योतिष की बात कर रहे हैं। तो ज्योतिष के हिसाब से जो भी वर्ण है वो आपको देखना पड़ता है कि कौन सा ग्रह किस वर्ण को रिप्रेजेंट करता है। तो बुध जो है वो वैश्य वर्ण को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए बुध वाले जो लोग होते हैं जिनका बुध स्ट्रांग होता है, बड़े कैलकुलेटिव लोग होते हैं, सोच समझ के कार्य करते हैं, ऐसे ही डिसीजन नहीं लेते, बहुत सोचते समझते हैं। आल्दो डिसीजन लेने में थोड़ा टाइम ले जाते हैं क्योंकि सोचते समझते कुछ ज्यादा है। किसी भी प्रकार की कला, ये भी तीसरे भाव से देखते हैं हम कुंडली के, किसी प्रकार की कला हो, शिल्प कला हो, पेंटिंग का पेंटिंग हो, कोई इस तरह की कला हो आदमी के अंदर, तो वो भी हम थर्ड भाव से देखते हैं कुंडली के। और थर्ड भाव का स्वामी बुध है, क्योंकि वो कालपुरुषी कुंडली में थर्ड भाव का स्वामी बुध होता है, इसलिए किसी प्रकार की कला का कारक भी बुध होता है। त्वचा का कारक बुध होता है। त्वचा हमने बताया आपको कि मेडिकल में जाएँ तो त्वचा का कारक बुध होता है। अगर बुध अच्छा है तो त्वचा अच्छी होगी, और बुध में अगर आपका पीड़ित है तो त्वचा में त्वचा के रोग आपको हो सकते हैं, त्वचा में प्रॉब्लम आपको हो सकती है। वाणिज्य का कारक बुध है, ये आपको बताया कि अकाउंटेंसी का कारक बुध है, कमर्शियल का कारक बुध है। रत्नों की जाँच करने वाला, जो ऐसे इंसान जो रत्नों की जाँच करते हैं उनका बुध स्ट्रांग होना चाहिए। अगर बुध स्ट्रांग है यानी बुध जो है रत्नों की जाँच करने वाले को रिप्रेजेंट करता है।
अगर कोई रत्नों की जांच करने वाला है और उसका बुध अच्छा है तो वो शर्तिया रूप से रत्नों की जांच बहुत अच्छे तरीके से करेगा। तो आप किसी को अगर अपने यहाँ शॉप पे या अपने बिजनेस में किसी को एम्प्लॉय करना चाहते हैं और रत्नों की जांच के लिए एम्प्लॉय करना चाहते हैं तो एक बार चेक कर लीजिए कि उसका बुध कैसा है। मामा का कारक भी बुध है, वो क्यों है? वो इसलिए कि बुध कालपुरुषी कुंडली में तीसरे और छठे भाव का स्वामी होता है। छठा भाव जो होता है वो मामा का भाव भी होता है, मैटरनल साइड का भाव होता है छठा भाव आपका। तो इसलिए मामा का भाव भी, बुध को भी मामा का वो भी कहा जाता है कि बुध अगर अच्छा है आपका, स्ट्रांग है, हेल्दी है, बुध बली है, तो मामा भी अच्छे होंगे, मामा से रिलेशन आपके अच्छे होंगे। और बुध अगर बहुत कमजोर है, पीड़ित है, पाप ग्रहों में बैठ, पाप ग्रहों से ग्रस्त है, पाप घरों में बैठा हुआ है, तो हो सकता है कि मामा ना हो या मामा से रिलेशन आपके इतने अच्छे ना हो। हास्य व्यंग कारक बुध है। हास्य व्यंग क्यों? हास्य व्यंग इसलिए कि जो ग्रहों का मंत्रिमंडल है उसमें सूर्य चंद्रमा को राजा बोला गया है, मंगल को सेनापति बोला गया है, इसी प्रकार बुध को युवराज बोला गया। युवराज मीन्स एक छोटी सी उम्र का बच्चा, एक छोटी सी उम्र का लड़का। अब युवराज है तो जाहिर सी बात है कि हंसी मजाक करेगा, ठिठोली करेगा। तो हंसी मजाक करने वाले जो होते हैं, प्रैंक प्रैंक करने वाले जो लोग होते हैं, बेसिकली प्रैंक करते हैं ना, बहुत ज्यादा प्रैंक करने में वो होशियार होते हैं, ऐसे लोग आ, का बुध बहुत स्ट्रांग होने की चांसेस होते हैं। जो लोग हास्य व्यंग करते हैं बहुत या प्रैंक्स करते हैं, उनका बुध बहुत स्ट्रांग हो सकता है। ऐसे बुध जो है वो हास्य व्यंग का कारक है। राजकुमार तो हमने बोल ही दिया। वाक शक्ति, ये मैंने बताया आपको शुरू में कि बुध वाणी का कारक है, वाक शक्ति का कारक है। अगर आपका बुध अच्छा है तो आपकी वाणी बहुत अच्छी होगी, आप बुद्धिमान तो होंगे ही होंगे, प्लस आपकी वाणी अच्छी होगी और आप कुछ भी, मतलब आपकी वाणी आपकी आजीविका का साधन बन जाएगी। आप अपनी वाणी से ही पैसा कमा सकते हैं। हेमंत ऋतु का कारक है, हेमंत ऋतु बुध से देखी जाती है। जितने भी विष्णु के उपासक हैं वो सबको बुध से देखते हैं। जो विष्णु के उपासक हैं उनको बुध से देखा जाता है। अगर आपका बुध कमजोर हो कुंडली में, बुध पीड़ित हो और उसकी अंतरदशा या दशा चल रही हो, तो आप भगवान विष्णु की पूजा करेंगे तो बुध से शांति मिलेगी। इसलिए विष्णु के उपासक जितने भी हैं वो बुध गए, बुध के कारक माने जाते हैं जितने भी विष्णु के उपासक। पित्त का कारक बुध है, कफ का कारक बुध है। बुध जो है वैसे देखा जाए तो त्रिदोष का कारक है। वात, पित्त और कफ तीनों चीजें बुध से देखते हैं। ग्रहों को ये ये तो आप जानते ही हैं कि जितनी बीमारियां होती हैं वो तीन दोषों से होती हैं, वात दोष, पित्त दोष, कफ दोष, और चौथा होता है त्रिदोष।
तो शनि जैसे शनि वात दोष देता है, अगर शनि कमजोर है तो आदमी को ऐसे आदमी को वात के रोग जितने भी हैं उसकी प्रॉब्लम होती है। सूर्य मंगल कमजोर है तो ऐसे इंसान को पित्त के रोग की संभावना होती है, जो पित्त से होने वाले रोग हैं। जब आपकी जब आपके शरीर के अंदर पित्त का इम्बैलेंस हो जाए या कफ का इम्बैलेंस हो जाए या वात का इम्बैलेंस हो जाए तो इस तरह के रोग उत्पन्न होते हैं। तो ये बहुत जरूरी है कि कफ कफ वात पित्त का बैलेंस आपके शरीर के अंदर रहे। तो बुध जो है त्रिदोष का कारक है, तीनों दोषों को वो रिप्रेजेंट करता है। अगर बुध कमजोर है तो तीनों चीजें आपकी गड़बड़ हो जाती है, चाहे आपका वात गड़बड़ हो, चाहे कफ गड़बड़ हो या आपकी वायु गड़बड़ हो। तो ऐसे केस में रोग की पहचान करना बड़ा मुश्किल पड़ जाता है। तो बुध की दशा में होने वाला रोग जो है उसकी पहचान करनी बड़ी मुश्किल पड़ जाती है। बहन का कारक भी बुध है, बिल्कुल ठीक है। उत्तर दिशा कारक बुध है, कोष का कारक बुध है, जो आपकी ट्रेजरी है उसका कारक बुध है। वाणी का तुमने बता ही दिया। शिल्प कला का कारक बुध है, ये आपको बता दिया हमने कि शिल्प कला जो भी है हमारी तीसरे भाव से देखी जाती है, इसलिए बुध है। ज्योतिष का कारक बुध है, अगर बुध अच्छा है तो ऐसा इंसान ज्योतिष बहुत अच्छा बन सकता है, ज्योतिष का कारक बुध है। मृदुभाषी, वाणी अच्छी होगी तो मृदुभाषी भी होगा इंसान। वेदांत का कारक, वेदांत मीन्स वेदों की नॉलेज रखने वाला, क्योंकि बुध जो है बुद्धि का कारक है, तो ऐसे इंसान जिनकी बुद्धि अच्छी होती है वो वेदों की नॉलेज भी रखते हैं, अच्छे ज्योतिषी बन सकते हैं। किन्नर का कारक है, किन्नर का कारक मीन्स क्या है कि बुध जो है ग्रहों के लिंग है, कुछ ग्रह पुरुष ग्रह हैं, कुछ ग्रह स्त्री ग्रह हैं, कुछ ग्रह नपुंसक ग्रह हैं। नपुंसक ग्रह कौन कौन से हैं? शनि और बुध, इनको नपुंसक ग्रह बोला गया। तो किन्नर का कारक बोलने जाने का मतलब यह है कि बुध अगर कमजोर है तो जहां आपको बताया कि विष्णु भगवान की पूजा करो, वहां आपको बताया कि बुध अगर कमजोर हो तो अगर आप किन्नर को दान करो तो उससे बुध की कमजोरी दूर होती है और बुध आपको जो बुरे फल देना होता है उस बुरे फल में कमी कर देता है। गले का कारक बुध है। गले का कारक क्यों बुध है? गले और बाहों का कारक भी बुध को बोल देते हैं। गले कारक इसलिए है कि थर्ड भाव से हम लोग गला देखते हैं, बॉडी पार्ट्स जो देखते हैं वो थर्ड भाव से हमारा गला आता है, तो इसलिए गले का कारक भी बुध है। और गले से वाणी निकलती है, अगर गला आपका अच्छा है, बुध आपका अच्छा है तो वाणी भी आपकी अच्छी होगी, आपका गला अच्छा होगा। तो सिंगर के लिए जरूरी है कि बुध अच्छा। तो ये सब बुध के कारक थे। आगे आने वाले वीडियो में हम बाकी ग्रहों के कारक बताएंगे आपको। आशा करता हूं आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए होंगे तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, मोटिवेशन बढ़ता है। इसके अलावा जरूरी सूचना है कि हम लोग astrology क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, बेसिक से लेकर एडवांस तक। तो जो लोग सीखने में इच्छुक हैं वो हमारी क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, या जो लोग कुंडली प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, कुंडली दिखाना चाहते हैं वो भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर के ऊपर। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।